Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Market में सबसे बड़ा जोखिम तो जोखिम ना लेने में है। एक दिन में इतना तो मार्केट ने सिखा ही दिया।
हाय दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है Money logy के एक और एक्साइटिंग एपिसोड में। बहुत सही कहा है कि जोखिम के बिना इस मार्केट में आदमी काम नहीं कर सकता। अगर आप जोखिम नहीं लेते हैं तो आप बिल्कुल भी पैसा नहीं कमा सकते। एकदम सही लाइन्स हैं, बिना जोखिम के पैसा नहीं बनता। जोखिम आपको लेना ही पड़ता है। एक कैलकुलेटेड रिस्क जो है आपको हमेशा लेके चलना पड़ता है। यही एक लूजर और विनर के बीच का फासला जो है वो तय कर देती है। ये जो रिस्क लेने की क्षमता है, कैलकुलेटेड रिस्क लेने की क्षमता, सही जगह पे हथौड़ा मारना है ना, ये एक विनर को लूजर से अलग कर देती है। बस वही एक जगह है जहां आप लूजर और विनर से अलग हो जाता है आदमी, है ना, उसको डिफरेंशिएट कर पाता है। आपको बताऊं, अभी से 2-3 साल पहले गोल्ड, जिसको हम सोना कहते हैं, अप्रोक्सीमेटली 25-26 हजार के करीब करीब मिलता था। बहुत पहले की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये नहीं बोल रहा हूं कि अभी से 20 साल पहले, 30 साल पहले कि हमारे जैसे हमारे दादा परदादा के जमाने में जमीन थी इतनी सस्ती मिलती थी, आज अगर मैंने ले लिया होता तो मैं कहां पहुंच जाता। ये सारी बातें नहीं कर रहा हूं मैं, एकदम रिसेंट बात कर रहा हूं। 2-3 साल पहले सोना 25,000 26,000 तक के रेट तक पहुंच गया था, ठीक है। अगर हमने उस समय गोल्ड में इन्वेस्ट किया होता तो आज देखिए 2 साल के अंदर हम 50,000 के लेवल तक पहुंच गए। पैसा ऑलमोस्ट डबल हो गया सिर्फ 2 साल के अंतराल में, है ना। ये क्यों हुआ? क्योंकि आपने सही टाइम पे सही जगह पे रिस्क लिया। सही टाइम पे सही जगह पे रिस्क लेना, है ना। और रिस्क कहां पे लेना है? आपको किसी खराब चीज पे रिस्क नहीं लेना है। वॉरेन बफे साहब जो विश्व के महानतम निवेशक हैं, उन्होंने कहा है कि जब ब्लड बाथ हो मार्केट में, जब हर जगह सिर्फ खून ही खून हो, मतलब हर जगह प्राइसेस गिर रहे हो, मार्केट में क्रैश आया हो, उस समय आपको ऐसी कंपनी में निवेश करना चाहिए जिसके अंदर फंडामेंटल्स अच्छे हैं, कंपनी अच्छी है। अगर आप उस कंपनी में निवेश करेंगे तो जैसे ही वापस मार्केट ऊपर जाएगा आपको बहुत जबरदस्त रिटर्न्स मिलेंगे, है ना। तो ये हमारे जो वॉरेन बफे साहब हैं वो भी यही कहते हैं। तो सोने में अगर हम उस समय निवेश करते तो आज बम्पर फायदा होता। वैसे ही अभी से कुछ समय पहले, मेरे ख्याल से 2-3 महीने पहले, मैंने, अगर आपको याद हो, एक वीडियो डाला था पीवीआर को लेके, सिनेमा हॉल बंद थे कोरोना की वजह से, पूरा शटडाउन था। एक वीडियो डाला था सिर्फ मल्टीप्लेक्स को लेके कि आप जाके इनके स्टॉक पे नजर रखिए, आप छोटे से रिस्क में बड़ा प्रॉफिट कमा सकते हैं। उस समय करीब करीब 1000 1100 के करीब करीब जो है पीवीआर का प्राइस था। आज आप देख सकते हैं क्या प्राइस चल रहा है पीवीआर का। सही जगह पे सही चीज उठाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज जो हम बात करने वाले हैं, आज हम बात कर रहे हैं cryptocurrency की। आपने ऑलरेडी पता लगा लिया होगा कि हम cryptocurrency के बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, cryptocurrency है क्या, क्या होता है, ये मैंने ऑलरेडी अपने एक वीडियो में बता के रखा है। आप अगर चाहें तो ऊपर आपको आई बटन में वो मिल जाएगा, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाके मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां पे उसको देख सकते हैं। तो cryptocurrency क्या है वो हमको ऑलरेडी आपको पता होगा करीब करीब, है ना। Bitcoin, ethereum, cardano, dogecoin, ये सारे आपको ऑलरेडी पता है कि भाई ऐसे कुछ होता है, कोई चीज है। लेकिन आपको पता है कि आज से कुछ 10 साल पहले, we are in 2021, 2011 में बिटकॉइन की कीमत क्या थी, अंदाजा लगा सकते हैं? $1 भी नहीं था, not even $1 in 2011। 2011 में बिटकॉइन की कीमत $1 भी नहीं होती थी, है ना। आज क्या कीमत है? It has touched $60,000, $60,000। ठीक है, बिटकॉइन ने छलांग लगाई है इन 2021। कितने साल के अंदर? सिर्फ 10 साल में, सिर्फ 10 साल में। जो चीज 1 रुपए का भी नहीं है वो $60,000 का हो जाता है। मैं डॉलर टर्म्स में बात कर रहा हूं, तो आप समझें क्या रिटर्न्स दिए हैं उसने, लेकिन हमने निवेश नहीं किया। अच्छा, ये तो बहुत पहले की बात हो गई सर, है ना, बहुत पहले की। 2019 में बिटकॉइन करीब करीब 7,000 के करीब करीब ट्रेड करता था, 7,000 के करीब करीब ट्रेड करता था 2019 में। आज बताने की जरूरत नहीं है, है ना। So this is how the investments are. नई चीज है, नई चीज पे आपको हमेशा बेट करना चाहिए। या तो आप उड़ोगे या तो गिरोगे, सिंपल सी बात है। गिरने का आप अपना एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा लीजिए, लेकिन उड़े तो बहुत जबरदस्त रिटर्न्स मिलते हैं। गिरने पे आप थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगा के रखिए और आप वहां से निकल जाइएगा, है ना। तो आप कोई भी ऐसा आपको एसेट जो मिलेगा जो नया होता है मार्केट में, जिसको आजकल मार्केट जो है रिस्पेक्ट कर रही है, आपको हमेशा उस पर नजर बना के रखनी है। समय के साथ चलना है, समय के अगेंस्ट चलोगे, जो दौर है आपको उस दौर में काम करना है। अगर आप दौर से अलग जाएंगे तो भैया आपके पैसे नहीं बनने। आज का दौर बिटकॉइन का दौर है, आज का दौर cryptocurrency का दौर है, तो आपको इसमें निवेश जरूर करना चाहिए। बहुत अच्छी रैली के बाद एक करेक्शन आया है, करेक्शन आया क्योंकि माइनिंग को लेके थोड़े से प्रॉब्लम्स आए, बहुत सारी जो गवर्नमेंट्स हैं वो इसको इलीगल घोषित कर रही हैं, है ना। एक डाउनफॉल चल रहा है इसके अंदर। अभी रिसेंटली चाइना का जो सेंट्रल बैंक है उसने इसको इलीगल घोषित कर दिया, उसकी वजह से मतलब cryptocurrency जब इलीगल घोषित किया, सभी करेंसीज के अंदर भारी गिरावट आई, जितनी भी cryptocurrencies हैं भारी गिरावट आई, और सारे इन्वेस्टर्स जो हैं वो जो छोटे मोटे cryptocurrencies थे उसको छोड़ के फटाफट उन लोग बिटकॉइन की तरफ भागने लगे, बिटकॉइन की तरफ भागने लगे। They are interested in putting money in bitcoins, ठीक है। लोग बिटकॉइन का सहारा ले रहे हैं छोटे मोटे को छोड़ के, because they felt कि बहुत सारी गवर्नमेंट ऐसा कर सकती हैं। आज चाइना ने किया है, बहुत सारी गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है। क्यों करेंगी मैं उस पर एक अलग वीडियो बनाऊंगा, एक अलग टॉपिक है, कर सकती है। बट अगर आप ओवरऑल देखें, क्या बिटकॉइन यहां पे अभी जिस कंडीशन में है, हम एक क्लाइमैक्स में हैं, या तो आने वाले कुछ समय में बिटकॉइन पूरा खत्म हो जाएगा, ठीक है, पूरा खत्म हो जाएगा बिटकॉइन, यानी कि cryptocurrencies ऑलमोस्ट बैन हो जाएंगे सभी कंट्रीज में, या कुछ ऐसा होगा कि यहां से ये और ऊपर चला जाएगा। तो पिछले 10 साल में अगर 1 रुपए से हम $60,000 तक जा सकते हैं, $1 से $60,000 तक जा सकते हैं, तो आने वाले 10 साल में भी प्रोबेबिलिटी है कि हम यहां से और ऊपर भी जा सकते हैं, अगर हमने सही जगह पे सही निवेश किया with proper stop loss, right. तो ये मौका है, जो मौका है आपको उसको यूज करना है क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने के लिए। बट एक चीज मैं आपको बता दूं, क्योंकि सभी गवर्नमेंट जो है अभी इसको बैन कर रही है यहां वहां, और ये एक नया स्टार्टअप है, नए स्टार्टअप में आपको बहुत बड़ी पूंजी नहीं लगानी चाहिए, आपको थोड़ी सी पूंजी लगानी है, ज्यादा से ज्यादा 1% 2% आपका जो कैपिटल है, या मैक्स ले लीजिए 5% आपके कैपिटल का आप यहां लगाएंगे, उसके ऊपर आपको नहीं लगाना है, है ना। आप उतने में ही रहें और उसी में अपना जो काम है आप करें।
हो सकता है हमको एक अच्छे रिटर्न्स यहां से मिल सकते हैं। अगेन, आप पहले अपनी खुद की स्टडी करें, है ना। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप सिर्फ मैं कह रहा हूं तो आप उसमें इन्वेस्ट करें, आप खुद की स्टडी करें। स्टडी करने के बाद आप उस पर निवेश करें। Crypto के अंदर मौका है, मौके के साथ धोखा भी मिल सकता है। अपनी खुद की स्टडी आपकी करनी बहुत जरूरी है, स्टडी कीजिए। अच्छा, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर Crypto में इन्वेस्ट करना बहुत मुश्किल काम है क्या, कैसे करें? सर बड़ा आसान काम है। आपको ये निवेश करने के लिए पहले आपको, जैसे आपने पहले स्टॉक मार्केट में काम करने के लिए आपने क्या किया, आपने अकाउंट ओपन किए, ब्रोकर के पास अकाउंट ओपन किया। सेम तरीका है, आपको पहले cryptocurrency में काम करने के लिए उनके एक्सचेंज में अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, है ना। बहुत सारे आजकल आ चुके हैं, अगर आप यूट्यूब देखते हैं तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं भाई ये ले लो, वो ले लो, वो ले लो, है ना। बहुत सारे ब्रांड्स हैं और सब अच्छे हैं, ठीक है। आप किसी में भी निवेश कर सकते हैं, जैसे कॉइन स्विच कुबेर हो गया, वजीर एक्स हो गया, आप कॉइन DCX हो गया, ऐसे बहुत सारे हैं जिसमें आप किसी में भी अपना एक अकाउंट ओपन करके आप वहां पे अपना ट्रेडिंग कर सकते हैं। मेरा जो अकाउंट है वो है कॉइन स्विच कुबेर में, आप चाहें तो उसमें भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मैं उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जब आप अकाउंट ओपन करेंगे, अकाउंट ओपन करना एब्सोल्युटली फ्री है, और अगर आप मेरे लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको 50 रुपए का बिटकॉइन स्टार्टिंग में जैसे आप अकाउंट ओपन करेंगे उसी समय आपके अकाउंट में आ जाएगा। 50 रुपीस का बिटकॉइन आपको मिल जाएगा अगर आपने मेरे लिंक से अकाउंट ओपन किया है तो। आप इस चीज का फायदा उठाना चाहें तो उठा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग एब्सोल्युटली फ्री है, बिना किसी टेंशन के, सिर्फ पैन कार्ड, आधार कार्ड से आप अपना अकाउंट जो है ओपन कर सकते हैं और आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आने वाले टाइम में और कुछ वीडियोस पोस्ट करूंगा मैं cryptocurrencies के ऊपर। तब तक के लिए सीखते रहिए, कमाते रहिए, खुश रहिए।